नमस्कार दोस्तों, क्या आप एक room heater खरीदने की सोच रहे हैं पर इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज्ड है कि कौन सी टाइप का room heater खरीदे, कौन सा वाला सस्ता मिलता है, फिर किस टाइप का हीटर जल्दी से रूम गर्म करता है। अगर ऐसा है तो you are at the right place. इस वीडियो को पूरा देखें और मेरी चैनल Civil Engineering Forum को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, मार्केट में बेसिकली तीन टाइप के room heater अवेलेबल है, fan heater, infrared heater और oil filled heater. तो मतलब यहाँ पे हम कोई ब्रांड के बारे में बात नहीं करेंगे, पर बेस्ड ऑन हीटिंग मैकेनिज्म किस तरह से ये room heater वर्क करता है इसके बेसिस पे इन्हें डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो इन तीनों टाइप्स के हीटर का हम फुल कंपैरिजन देखेंगे, बेस्ड ऑन which आप ये डिसाइड कर सकोगे कि इनमें से आपके लिए कौन से टाइप का हीटर सूटेबल है। पर इससे पहले शॉर्ट में हम इंडिविजुअली इनका बेसिक इंट्रो और वर्किंग देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे fan heater के बारे में। तो कई बार इसे ceramic heater, convection room heater या फिर ब्लोअर room heater भी कहा जाता है। तो बेसिकली इसमें ब्लोअर फैन होता है जो कि एक गर्म कॉइल या फिर स्प्रिंग पे एड्रेस किया होता है और ये हवा इस पे गर्म होकर के ब्लो होती है बाहर की तरफ। तो इस प्रिंसिपल पर ये ब्लोअर room heater वर्क करता है। फिर हम बात करेंगे Infrared heater के बारे में। इसे halogen, क्वार्ट्ज या फिर रेडिएंट room heater भी कहा जाता है कई बार। इसमें एक halogen की ट्यूब लगी हुई होती है जिससे कि ये हीट के साथ साथ लाइट भी रिलीज करता है और इस तरह से ये हमारे रूम के टेम्परेचर को बढ़ाने में मदद करता है। और टेक्नोलॉजी के साथ ग्रो होते हुए लेटेस्ट जो मार्केट में अवेलेबल हीटर है वो है oil based room heater. इसके फिन्स में ऑयल भरा हुआ होता है जो कि स्विच ऑन करते ही गर्म होता है और इससे हमारे रूम का टेम्परेचर बढ़ता है। हालांकि ये रूम को गर्म करने में थोड़ा टाइम लगाता है, पर इसका फ़ायदा ये है कि इसे स्विच ऑफ करने के बाद भी ये ऑयल इसके अंदर जो है वो गर्म रहता है। इसकी वजह से यह स्विच ऑफ होने के बावजूद हमारे रूम का टेम्परेचर मेंटेन रखता है। इसमें ब्लोअर नहीं होता, तो मतलब जैसे जैसे कमरे की हवा इसके कांटेक्ट में आएगी रूम गर्म होता जाएगा। तो ये तीनों टाइप्स के room heater देखने के बाद अब हम इन तीनों की सभी characteristics को कंपेयर करेंगे, बेस्ड ऑन which आप ये डिसाइड कर सकोगे कि इनमें से आपके लिए कौन सा room heater है वो परफेक्ट रहेगा। तो यहाँ पे मैंने एक कंपैरिजन टेबल दिखाया है जिसमें characteristics जैसे कि सबसे पहले children safety की बात करें तो मतलब छोटे बच्चों के लिए सेफ जो फैन है वो है एक तो ये fan heater वाला और दूसरा oil filled heater. तो ये दोनों सेफ माना जाता है जहाँ पे बच्चों को मतलब शॉक लगने के कोई चांसेस नहीं है। इंफ्रारेड मतलब halogen वाला जो हीटर है उसमें क्या है कि मतलब छूने पे खतरा रहता है थोड़ा सा। Next is works well in large space, मतलब बड़े वाले रूम में कौन सा वाला जो हीटर है वो बढ़िया efficiency से काम करेगा। फर्स्ट नंबर पे है fan heater, तो ये ठीक से काम करेगा, इसमें बढ़िया efficiency से रूम गर्म करेगा। और दूसरा oil filled heater है, इसके बारे में जैसे कि हमने बात की, ये रूम गर्म करने में थोड़ा टाइम लगाएगा पर इसकी efficiency बढ़िया है। जैसे ही हम स्विच ऑफ करते हैं, स्विच ऑफ होने के बावजूद ये हमारे रूम का टेम्परेचर मेंटेन रखता है। और मतलब रूम स्पेस ज़्यादा है, बड़ा वाला रूम है तो भी ये बढ़िया efficiency से आपका रूम गर्म करेगा compare to infrared heaters.
नेक्स्ट हम बात करेंगे लेस प्राइस की, मतलब कौन सा वाला जो है वो सस्ता है, कौन सा अफोर्डेबल है। तो यहाँ पे fan heater और Infrared heater ये दोनों ही बाजी मार जाता है। ये दोनों क्या है कि मार्केट में compare to oil filled heater comparatively आधे दाम में मिल जाते हैं, बहुत सस्ते, मतलब ये अफोर्डेबल रेंज है, इसमें हमें ये मिल जाएंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे एनर्जी efficiency की, मतलब कौन सा वाला हीटर यूज़ करने पे हमारा energy consumption कम होगा, हमारा electricity बिल कम आएगा। तो यहाँ पे Infrared heater और Oil filled heater बाजी मार जाता है। Infrared heater में क्या होता है कि एक halogen बल्ब होता है जिसको चालू करने पे वो लाइट के साथ साथ हीट भी रिलीज करता है और इसमें कोई ब्लोअर फैन नहीं दिया जाता, तो इससे हमारा पावर जो है वो कम कंज्यूम होता है। और दूसरे नंबर पे Oil filled heater, जिसके बारे में तो हमने ऑलरेडी बात कर ली कि इसके अंदर ऑयल जो होता है वो ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट वाला होता है, तो इसीलिए जैसा ही हम इसे स्विच ऑफ कर देते हैं तो भी इसके अंदर जो ऑयल है वो ज़्यादा देर तक गर्म रहता है और जैसे जैसे रूम की हवा इसके कांटेक्ट में आती है यह गर्म होती जाती है और रूम का टेम्परेचर इस तरह से मेंटेन रहता है। नेक्स्ट है लेस noise level. तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हम बोल सकते हैं, क्योंकि जब हम एयर कंडीशनर खरीदने जाते हैं तब भी हम उसमें डेसिबल लेवल यानी कि noise level चेक करते हैं, कितना साइलेंट एयर कंडीशनर है। ठीक वैसे ही हीटर में भी हमें यह चीज़ चेक करनी है, ये कितना डिस्टर्बेंस क्रिएट करेगा। तो मतलब यहाँ पे Infrared heater और Oil filled heater में बिल्कुल आवाज़ नहीं आती, एकदम साइलेंट रहता है compare to fan heater. Fan heater में क्या है कि एक ब्लोअर फैन रहता है जो कंटिन्यूसली घूमता है और इस फैन का जो है वो बहुत आवाज़ आता है, तो fan heater साइलेंट नहीं रहता। नेक्स्ट है लो टाइम टू हीट। तो मतलब कौन सा वाला जो हीटर है वो जल्दी से हमारा रूम गर्म कर देता है। देखिए हम यहाँ पे मतलब एनर्जी efficiency की बात नहीं कर रहे हैं, लार्जर स्पेस की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं जल्दी से कौन सा वाला जो हीटर है वो हमारा रूम गर्म करेगा। तो fan heater और Infrared heater ये दोनों जल्दी से हमारा रूम गर्म कर देंगे। स्विच ऑन करते ही ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट में हमारा रूम जो है वो गर्म हो जाएगा compare to oil filled heater. Oil filled heater गर्म होने में थोड़ा टाइम लगाता है और वैसे ही ठंडा होने में भी टाइम लगाता है। और last and the most important point, do not alter oxygen level and humidity. मतलब कई बार कुछ हीटर में क्या प्रॉब्लम होता है कि स्विच ऑन करने पे थोड़ी देर बाद आपको मतलब सफोकेटिंग फील होने लगता है, सांस लेने में तकलीफ होती है और ह्यूमिडिटी जो है वो कम हो जाती है, तो आपकी स्किन पे भी मतलब आप कंफर्टेबल फील नहीं करोगे। तो ये प्रॉब्लम जो है वो हमारे लेटेस्ट room heater जो है Oil filled heater इसमें एलिमिनेट हो गया है। इसमें आपको बिल्कुल भी सफोकेटिंग फील नहीं होगा और आपके रूम के अंदर का एटमॉस्फेयर भी एकदम फ्रेंडली रहेगा। तो ये हुई बात तीनों रूम हीटर्स के डिफरेंसेस की। सबके अपने अपने फ़ायदे और नुकसान है, पर अगर मुझसे पूछा जाए कि कौन सा वाला हीटर मैं सजेस्ट करूँगा तो वो है Oil filled heater. यह क्या है कि टेक्नोलॉजी के साथ मतलब अपडेटेड हीटर है, जिसमें बहुत से फ़ायदे, जैसे कि हमने देखा ये ऑक्सीजन लेवल और ह्यूमिडिटी भी मतलब मेंटेन रखता है, एकदम साइलेंट रहता है, आपके बिजली का बिल भी बचाता है, बड़ा वाला रूम है तो भी एकदम मतलब एफिशिएंट रहता है, छोटे बच्चों के लिए सेफ है। पर दो प्रॉब्लम्स जो हमने देखे वो है कि ये थोड़ा सा मतलब एक्सपेंसिव आपको मार्केट में मिलेगा और दूसरी चीज़ कि ये थोड़ा टाइम लगाएगा रूम को गर्म करने में as compare to fan and infrared heaters.
मतलब 15 से 20 मिनट आप लेकर के चल सकते हैं बेस्ड ऑन heater साइज़। मतलब इसमें भी हीटर की साइज़ आती है, वो क्या है कि बॉक्स पे मेंशन्ड होता है कितनी देर में मतलब इतना टेम्परेचर पहुंच जाएगा, और आप इसमें भी टेम्परेचर सेट कर सकते हैं। बाकी आप चाहे तो Fan Heater और Infrared heater के साथ भी जा सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा, और अगर ऐसा है तो इसे लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल Civil Engineering Forum का सब्सक्राइब ज़रूर करें। This is all for today, thank you for watching.